हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। क्लास 12th maths की सीरीज़ में आज हम करने वाले हैं चैप्टर नंबर 8 का 8.1 का इंट्रो। ओके, तो मैंने उससे पहले जो मैथ्स का पार्ट 1 है, 1 टू 6 चैप्टर, वो पूरा कंप्लीट कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है पूरे playlist की, वहाँ से जाके आप एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने ये स्पेशली सीरीज़ 2021 एग्जाम के ओरिएंटेड बनाई है, क्योंकि वहाँ पे 30% जो सिलेबस रिड्यूस हो गया है उसको मैंने कवर नहीं किया है, उसको बाद में मैं एक अलग से वीडियो बना के कवर करूंगा। ओके, तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर करिए और चैनल को subscribe करिए। ओके, तो आज का हमारा जो है exercise 8.1 का introduction करेंगे। तो आज का जो हमारा चैप्टर है 8.1 application of integral. Okay, तो इंटीग्रल हमने आ, मैंने अभी तक कवर नहीं किया है, मैंने डायरेक्ट 8 चैप्टर पे मूव किया है। ओके, तो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल का मतलब होता है कि जो हमने इंटीग्रेशन सीखा है उसका कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, राइट, उसके क्या क्या एप्लीकेशन है। तो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कि किसी भी कर्व, कोई भी कर्व है उसके अंडर जितना भी एरिया आता है उसको हम इंटीग्रल की हेल्प से उसको सॉल्व कर सकते हैं। वो उसको कैसे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। ओके, तो इसमें दो तरह के होंगे। पहला तो है सिंपल कर्व। अगर आपको एक ही कर्व दिया होगा और उसके अंडर का जितना भी एरिया आता है वो अगर आप निकालोगे तो वो होता है एरिया अंडर सिंपल कर्व। उसके बाद जब दूसरा हम पढ़ने वाले हैं कि आपको दो कर्व दिए होंगे, ओके, तो उन दोनों कर्व से जो कॉमन एरिया होता है, मिलके जो कॉमन एरिया बनता है, उनका एरिया हम निकालने के लिए एक अलग से चीज़ें करेंगे, राइट। तो सबसे पहले पढ़ते हैं एरिया अंडर सिंपल कर्व। एक कर्व दिया होगा तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले जैसे लाइक एक कर्व लिया है, ये वाला कर्व, राइट। अब इसके नीचे जितना भी अंडर एरिया आता है, जैसे मैं अगर यहाँ से लाइट गिराऊँ, राइट, अगर मैं यहाँ से लाइट गिराऊँ ऊपर से, तो इसका नीचे जितना भी शैडो बनेगा वो उसका क्या हो जाएगा एरिया, ये पूरा उसका शैडो बनेगा। तो उसको किस तरह से निकालेंगे, हमने यहाँ पे दो चीज़ यूज़ करेंगे, वर्टिकल स्ट्रिप और हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप। अगर मैं यहाँ पे वर्टिकल स्ट्रिप लेता हूँ, राइट, देखो आपको किसी का जैसे ये एरिया निकालना है, राइट, तो अगर मैं यहाँ पे एक छोटी सी पट्टी लेता हूँ, उसके बाद दूसरी स्ट्रिप, तीसरी स्ट्रिप, ऐसे ऐसे करके बहुत सारी स्ट्रिप से ये पूरा ब्लॉक बन जाएगा, राइट। अब इन सभी को मैं अगर जोड़ दूँ, छोटी छोटी स्ट्रिप है, ये एरिया, ये एरिया, इन सब A one, A two, A three, इन सबको अगर मैं जोड़ दूँ तो मेरा पूरा ब्लॉक आ जाएगा, पूरा एरिया आ जाएगा। तो इसी मेथड को यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं कि हम क्या लेंगे, एक स्ट्रिप लेंगे। और आपको पता है जब इंटीग्रेशन करते हो, इंटीग्रेशन का मतलब है छोटे छोटे टुकड़ों को जोड़ते जाना, राइट। और उसमें लिमिट देते हो, समझो ए से बी, ए से बी का मतलब है ये ए है स्टार्टिंग पॉइंट और बी है फाइनल पॉइंट। इन दोनों के बीच में जितनी भी पट्टी या स्ट्रिप, जितने भी छोटे छोटे एरिया हैं, उन सबको वो जोड़ के आपको टोटल एरिया दे देगा, ठीक है। तो ये वाली चीज़ें हम यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले जैसे लाइक मैंने एक एरिया लिया है ए बी सी डी, अब मुझे एक एरिया निकालना है। अगर आप इस तरह का एरिया होता है रेक्टेंगल, रेक्टेंगल या स्क्वायर वगैरह इस तरह का एरिया होता तो आप डायरेक्ट फॉर्मूले से निकाल सकते थे, राइट। लेकिन हम इस तरह के एरिया हो, इस तरह के एरिया, अब उसमें हमें नहीं पता चल रहा है ये कौन सा रेक्टेंगल, ना तो रेक्टेंगल है ना स्क्वायर है वगैरह कुछ नहीं है, राइट। तो इस तरह में हम एक स्ट्रिप लेते हैं, जैसे मैंने इस जो पहले वाले केस में मैंने हॉरि-, वर्टिकल स्ट्रिप लिए, वर्टिकल स्ट्रिप एक छोटी सी स्ट्रिप ले ली। अब समझो ये होता है एक्स एक्सिस, ये होता है वाई एक्सिस, राइट। ये पतली सी जो स्ट्रिप ली है उसका छोटू सा एरिया यहाँ पे, उसका छोटा सा भाग यहाँ पे है एक्स एक्सिस पे। तो ये पूरा अगर एक्स है तो उसके छोटे से जो क्या कहते हैं अंग होगा उसको क्या कहेंगे हम, डी एक्स। उस पूरे में से एक छोटा सा ये होगा उसको क्या कहेंगे, डी, डी एक्स। डी मतलब छोटा सा भाग उसका, एक्स का छोटा सा भाग क्या होता है, डी एक्स। अब देखो ये पट्टी जो वर्टिकल पट्टी है, वर्टिकल स्ट्रिप है, ये तो बहुत बड़ी है, पूरे वाई तक फैली है, तो इसको हम क्या कहेंगे, वाई, राइट। तो ये आपकी पट्टी क्या बन गई, ये हो गया वाई और ये हो गया डी एक्स। छोटा सा भाग हो गया एक्स एक्सिस में था डी एक्स और बड़ा सा भाग कहाँ था, वाई एक्सिस में, तो हमने क्या माना उसको वाई। अब देखो इसको देखो, ये तो बहुत पतली पट्टी होती है, राइट। अगर वो बहुत पतली पट्टी है तो हम जो इस तरह की पट्टी है यहाँ पे ऊपर परफेक्ट ऐसा नहीं है, परफेक्ट ऐसा नहीं है कि मतलब उसको रेक्टेंगल मान ले, लेकिन बहुत पतली होने की वजह से उसको हम लगभग लगभग क्या मानेंगे, रेक्टेंगल, राइट। तो इसको हम क्या मानेंगे, रेक्टेंगल मानेंगे लगभग, राइट। तो रेक्टेंगल का आपको पता होगा एरिया क्या होता है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। अगर अभी मैं सिर्फ एक स्ट्रिप का एरिया निकाल रहा हूँ, अभी मैंने पूरा इंटीग्रल मतलब पूरा सब नहीं जोड़ा है, अब मैं सिर्फ एक स्ट्रिप का एरिया लेता हूँ, तो डी ए क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। ये छोटा सा है स्ट्रिप, उसका एरिया क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो देखो डी ए क्या हो गया, लेंथ इंटू ब्रेथ। आपको पता है लेंथ क्या होगी इसकी, वाई, वाई लिख लिया, और ब्रेथ हमने देखा ये चौड़ाई उसकी क्या है, डी एक्स। तो यहाँ पे डी ए क्या हो गया, वाई डी एक्स, और वाई आपको पता है वाई क्या होता है, फंक्शन ऑफ एक्स, तो y equal f x d x. ये आ गया एक एरिया का strip, area of strip, right. ये एक स्ट्रिप की एरिया आ गई। अब समझो ये तो हो गया एक एरिया, अब ऐसे ऐसे बहुत सारी स्ट्रिप होगी, यहाँ पे भी होगी, यहाँ पे भी होगी, ऐसे ऐसे मिल पूरी छोटी छोटी स्ट्रिप जब ऐड होगी मिलके ही तो एक पूरा सा ये एरिया बनाएगी। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है ए, फाइनल पॉइंट है बी, राइट। इस तरह से जा रहे हैं हम, ये स्ट्रिप छोटी ली, फिर ये ली, ये ये ली, ऐसे लेते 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 पूरा हमारा एरिया बनेगा। तो हमने क्या किया, उसको इंटीग्रल कर दिया, ए से लेके बी तक इंटीग्रेशन कर दिया इस छोटे वाले डी ए का। हमने क्या किया, जो डी ए था उसको ए से बी तक जोड़ते गए, छोटा छोटा जोड़ते गए, तो हमारे पास ए से बी क्या बन गया, एफ एक्स डी एक्स, और एफ एक्स पता है आप क्या लेते हो, वाई डी एक्स। तो इस तरह से जब भी हमारे पास अगर वर्टिकल स्ट्रिप है तो हमेशा कौन सा फॉर्मूला लगाओगे एरिया के लिए, वाई इंटू डी एक्स। ये ध्यान रखना, वर्टिकल स्ट्रिप है तो वाई इंटू डी एक्स। अब समझो यहाँ पे जो लिमिट आएगी ए टू बी वो किसकी होगी, एक्स की होगी या वाई की होगी। यहाँ से हम कहाँ से कहाँ तक जा रहे हैं, ए से लेके बी तक, इस तरह से जा रहे हैं।
हॉरिजॉन्टली मूव हो रहे हैं, तो यहाँ पे जो लिमिट लगेगी वो किसकी लगेगी, एक्स की। तो ये जो पीछे जो डी एक्स होता है उसकी ही लिमिट होती है, जो डी एक्स होता है मतलब एक्स की ही लिमिट ए से बी में लगेगी, वाई की नहीं लगेगी, ठीक है। तो जब भी आपको वर्टिकल स्ट्रिप दिया हुआ हो, इसके एरिया निकालना है, तो आप क्या करोगे, ए से बी वाई डी एक्स, और यहाँ पे डी एक्स पीछे डी एक्स है, तो आप क्या करोगे, जो लिमिट होगी वो भी ए से बी में जो लिमिट होगी ए और बी, वो भी किसके लोगे, एक्स कोऑर्डिनेट के लोगे। आई बात समझ में? तो इस तरह से ध्यान रखना वर्टिकल स्ट्रिप के लिए वाई डी एक्स। अब दूसरा हम पढ़ने वाले हैं हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप। अब देखो कुछ एरिया ऐसा होगा कि हम वर्टिकल स्ट्रिप ले नहीं पाएंगे। समझो अगर हम वर्टिकल स्ट्रिप लेते हैं तो हमें पता नहीं कि ये कितना वाई ऊपर है कितना वाई नीचे, तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप लेना ईजी रहेगा, राइट। तो मैंने यहाँ पे हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप ले ली। अब देखो हॉरिजॉन्टल में जो बड़ा वाला भाग है, इस स्ट्रिप का बड़ा वाला भाग किस तरफ फैला हुआ है, एक्स की तरफ, तो मैंने एक्स ले लिया। और जो छोटा वाला भाग है किस तरफ फैला हुआ है, डी वाई की तरफ, वाई की तरफ फैला हुआ है, तो उसको मैंने मान लिया डी वाई। तो इस छोटे से जो स्ट्रिप है उसका एरिया क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो ये डी ए क्या हो गया, एक्स इंटू डी वाई। तो हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप बनती है तो वहाँ पे area of strip D A equal क्या हो जाएगा, X into D Y. Okay, so अगर हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप लेते हैं तो आपका डी ए क्या हो जाएगा, एक्स इंटू डी वाई, क्योंकि जो बड़ा वाला भाग है एक्स की तरफ फैला हुआ है और जो छोटा वाला डी वाई है वो वाई की तरफ फैला हुआ है। तो आपका एक स्ट्रिप का एरिया कितना हो गया, एक्स इंटू डी वाई, और आपको पता है एक्स किसका फंक्शन होता है, फंक्शन ऑफ वाई। तो अभी आपका एरिया कितना बन गया, ए से B F Y D Y, या फिर ए से B X into D Y. अब समझो हमारा हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप में डी वाई पीछे है, तो यहाँ पे जो लिमिट लगेगी वो भी किसकी लगेगी, वाई की लिमिट। तो आप यहाँ पे वाई की लिमिट ए से बी में किसकी लिमिट जाओगे, वाई की लिमिट। तो A to B X into D Y. तो जब भी वर्टिकल स्ट्रिप बने तो वाई डी एक्स और यहाँ पे डी एक्स की लिमिट, और जब भी हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप बने तो एक्स इंटू डी वाई और लिमिट किसकी लगेगी, पीछे वाले की, वाई की। जो डी वाई होता है उसकी ही लिमिट लगेगी यहाँ पे वाई वाली, राइट। अब समझो कभी कभी आपका क्या होगा कि एरिया नेगेटिव हो गया, समझो एफ एक्स आपका लेस देन आ गया, तो यहाँ पे एरिया कितना हो जाएगा, नेगेटिव। लेकिन आपको पता है एरिया कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो वहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, मॉड लगा देना है, तो आपका वो पॉजिटिव हो जाएगा। ओके, अब देखो कभी कभी एक और केस आ सकता है कि थोड़ा आधा एरिया नेगेटिव होगा आधा एरिया पॉजिटिव होगा, तो यहाँ पे भी आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, जो नेगेटिव एरिया है उस पर मॉड लगा देना है, फिर ऐड करना है। अदरवाइज क्या होगा, ये आपको इसमें से इसमें माइनस होके आ जाएगा एरिया, जो गलत हो जाएगा, और एरिया हमेशा पॉजिटिव होता है। तो आप क्या करोगे, जो नेगेटिव एरिया है उस पर मॉड लगा दोगे, और इसको तो मॉड लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये पॉजिटिव है, फिर आप दोनों को ऐड करोगे। ओके, जैसे समझ लो जीरो से पाई है और पाई से टू पाई है, तो जीरो से पाई में यहाँ पे मॉड लगा देना, और यहाँ पे तो मॉड लगाने की ज़रूरत है ही नहीं।
ठीक है। और फिर ये जो फॉर्मूला है इस चैप्टर की जान है, राइट। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला आपको याद रखना है। लगभग बहुत सारे क्वेश्चन में ये फार्मूला आपको लग जाएगा कि इंटीग्रेशन करना है under root a square minus x square का, under root a square minus x square, समझो यहाँ आ गया under root two square minus x square, इस तरह से आ गया। तो यहाँ पे ए टू है और एक्स तो एक्स ही है। तो इस तरह को आप पूरी तरह से इसमें रिप्लेस कर सकते हो। क्या करोगे, पूरी तरह से इसमें रिप्लेस कर सकते हो। तो ये हो जाएगा x by two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a plus c. Plus c क्यों लगाया, क्योंकि मैंने यहाँ पे अभी लिमिट नहीं लगाई है, ये डेफिनेट इंटीग्रल नहीं है अभी अभी क्योंकि लिमिट नहीं लगाई, इनडेफिनेट है, इसलिए वजह से पीछे सी लगाना जरूरी है। अब देखो जब मैं लिमिट लगाता हूँ, समझो हाँ टू टू थ्री, राइट, और इस तरह का हो गया two square minus x square. तो जब मैं ये चीज़ लगा दूंगा, एक बार फॉर्मूले में रख दिया, फिर ये जो लिमिट है वो पीछे शिफ्ट हो जाती है, टू से थ्री पीछे शिफ्ट हो गई। फिर क्या करोगे, थ्री को रोकोगे, पहले ऊपर वाले को रोकोगे, रख दिया लिमिट इसमें, एक्स की जगह ऊपर वाला रख दिया, फिर बीच में माइनस का साइन आता है, फिर आप नीचे वाला लगाओगे, राइट, ओके। और हमेशा समझो ये होती है अपर लिमिट, ये होती है लोअर लिमिट। आप टू से थ्री उल्टा मत लिखना, वरना आपका जो आंसर है पूरा नेगेटिव आ जाएगा, ओके। अब देखो ये तो हमने पढ़ लिया कि जो एरिया अंडर सिंपल कर्व, एक कर्व था। अगर आपके पास दो कर्व आ जाए, राइट, जैसे इस तरह से देखो, ये एक सर्कल आ गया और ये फिर स्ट्रेट लाइन आ गई, इन दोनों से मिलके ये एरिया कॉमन आया, तो इसका निकालना है। तो यहाँ पे दो दो कर्व आ गए। कैसे कर्व आ गए, जैसे इस तरह से देखो, ये आपका ये क्या था, इलिप्स था, इलिप्स में क्या आ गया आपका, एक लाइन आ गया, तो इन दोनों से मिलके ये चीज़ बना। फिर ये आपका पैराबोला आ गया, लाइन आ गया, तो इन दोनों से मिलके, तो इस तरह के जो दो दो कर्व से मिलके, दो कर्व से जो बाउंडेड होते हैं, दो कर्व मतलब एक तो कर्व होगी और दूसरी एक लाइन होगी, ठीक है। 8.2 में 8.2 में आपके दो अलग अलग कर्व होंगे, लेकिन इस जो 8.1 में एक कर्व होगा, एक लाइन होगी, दूसरी लाइन फिक्स है, राइट। अब देखो जब कर्व की बात करते हो और लाइन की बात करते हो, उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि कौन कौन से कर्व आएंगे, कैसे कैसे कर्व होते हैं, किस तरह से उनको डील करते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट कर्व बता देता हूँ आपको, उसका आपको खास ध्यान रखना है, राइट। जैसे पैराबोला की बात करते हैं, आपको पैराबोला चार प्रकार के होते हैं, आपको पता होता है, ठीक है। पहला है y square equal four a x, ये जनरल पैराबोला है, y square equal four a x. तो आपको पैराबोला तो पता है कि इस तरह से होता है, इस तरह से होता है, आपने जनरली ये पैराबोला पढ़ा है, right, y equal x square वाला, ठीक है। ये हम कहाँ पे पढ़ते हैं, हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन में पढ़ते हैं, x square plus two x, तो इस तरह से वहाँ पे बनाते हैं। लेकिन parabola y square equal four a x है, तो ये जो मुंह खुला हुआ उसका, ये इस तरह से मुंह उसका खुला हुआ है, हमेशा जो पावर कम वाला होता है उसकी तरफ खुला होता है। Y square equal four a x, यहाँ पे y की पावर टू है, x की पावर कितनी है, वन, तो इसका जो मुंह खुला होगा वो किसकी तरफ होगा, x की तरफ, पॉजिटिव x, क्योंकि ये पॉजिटिव x है, पॉजिटिव x है तो इसका मुंह किस तरफ खुला होगा, पॉजिटिव x की तरफ। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे नेगेटिव एक्स है, y square equal minus four x. तो पहले तो देखना है कि पावर किसके कम है, एक्स की पावर कम है तो मुंह तो एक्स की तरफ बनेगा, लेकिन यहाँ पे आगे नेगेटिव लगाएं तो आपको क्या करोगे, जो माइनस एक्स होता है, नेगेटिव एक्स इस तरफ होता है, तो इस तरफ इसका मुंह बना दोगे, राइट। अब देखो x square equal four a y, तो इसकी पावर किसकी कम है, वाई की या एक्स की, वाई की पावर वन है, एक्स की पावर टू है, तो ये उसका मुँह किस तरफ होगा, पॉजिटिव वाई की तरफ। X square equal minus four a y, तो नेगेटिव वाई की तरफ ये इसका मुँह बन जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम पैराबोला को डील करते हैं। ये चार आपकी इक्वेशन बनती है। अब उसमें प्लस टू ऐड होता है, माइनस टू ऐड होता है, तो इस तरह से पैराबोला को राइट लेफ्ट मतलब ऊपर नीचे इस तरह से आप शिफ्ट कर सकते हो। जैसे हम लाइन में करते थे, y इक्वल अगर एक्स है तो ये लाइन बनती थी, लेकिन y equal plus x plus one है तो y में एक और ऐड हो रहा है तो ये लाइन ऊपर शिफ्ट हो जाती है, ठीक है। तो पैराबोला में भी इस तरह से अगर कोई प्लस टू माइनस टू इस तरह से कोई ऐड होता है तो left shift, right shift, upper shift, lower shift, ये सारा आप कर सकते हो। पैराबोला के बाद बात करते हैं लाइन की। लाइन का इक्वेशन क्या होता है आपको पता है, y equal m x plus c, ठीक है। ये जो स्लोप होती है वो डिसाइड करती है कि आपकी लाइन इस तरह से बनेगी या इस तरह से। अगर आपकी स्लोप पॉजिटिव है तो आप लाइन इस तरह से बनाओगे, क्योंकि एंगल थीटा 45 मतलब 40 मतलब 90 से छोटा होगा। यहाँ तो मैंने 45 बना दिया है, लेकिन 90 से छोटा होगा, 90 से छोटा होगा तो आपको पता है m equal slope equal tan theta होता है, तो टेन 90 से अगर छोटा होता है तो आपकी स्लोप क्या आ जाएगी, पॉजिटिव, तो आपको इस तरह से बनाने को मिलेगा। लेकिन अगर आपका यहाँ पे x के साथ वाला जो कोफिशिएंट है वो नेगेटिव हो गया तो आपकी स्लो लाइन इस तरह से बन जाएगी, ओके। इस तरह से ध्यान रखना आपको। बात करते हैं सर्कल की, तो सर्कल की जनरल इक्वेशन होती है x minus h square plus y minus k square equal r square, okay. अब यहाँ पे h और k क्या है, r तो आपको पता है कि रेडियस हो गई, आपने इन जनरल ये चीज़ पढ़ी होगी x square plus y square equal r square, ये होता है सर्कल की इक्वेशन। लेकिन ये सर्कल की इक्वेशन कहाँ पे होती है, जब आपके सेंटर कहाँ पे हो, ओरिजिन पे, जीरो कॉमा जीरो पे, इस तरह से। अगर आपके सेंटर ओरिजिन पे है, ठीक है, तो यहाँ पे h और k क्या हो गया, जीरो जीरो, तो x माइनस जीरो कितना हुआ, x, x का square, y minus zero y, y का स्क्वायर इक्वल आर स्क्वायर, तो ये बन जाएगी। लेकिन इन जनरल वाली ये होती है, समझ समझ गए। तो यहाँ पे h और k आपका है सेंटर, r है रेडियस। अगर आपका ओरिजिन पे है, जीरो कॉमा जीरो पे सेंटर है, सेंटर आपका जीरो कॉमा जीरो पे है, तो आपकी इक्वेशन क्या बन जाएगी, x square plus y square equal r square. अगर आपका सेंटर ना तो एक्स एक्सेस वाला है, ना वाई एक्सेस पे है, ना ही ओरिजिन पे है, अगर कोई बीच में कहीं पे है, ठीक है, सेंटर कहीं और पे शिफ्ट हो रहा है, तो आपको ये इक्वेशन लगे x minus h square plus y minus k square equal r square. जैसे मैंने इस तरह से बना दिया कि आपका सेंटर है टू कॉमा थ्री, ठीक है, और रेडियस आपको दी है फोर समझो, ठीक है, फोर, तो x minus two square plus y minus three square equal four square. तो इस तरह से आपका सर्कल का इक्वेशन बनेगा। हर बार ये नहीं बनेगा, ठीक है, ये कब बनेगा, जब ओरिजिन पे होंगे आप, ठीक है। अब समझो कभी कभी आपका सेंटर कहाँ पे होगा, एक्स एक्सिस पे। अगर एक्स एक्सिस पे सेंटर हो गया तो आपका वाई क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ पे के वाई वाई जीरो होगा, वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा, तो एच तो एच ही रहेगा और के क्या हो जाएगा, जीरो। तो आपको क्या है, x minus h square plus y minus k था तो के जीरो हो गया तो वाई स्क्वायर बन गया। अभी कभी कभी क्या होगा, आपका जो सेंटर है वो वाई एक्सिस पे आ जाएगा, वाई एक्सिस पे आ जाता है तो एक्स जीरो हो जाएगा, एक्स कोऑर्डिनेट मतलब एच की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो एक्स माइनस जीरो का square x square plus y minus k square equal r square. तो इस तरह से हम सर्कल को डील करते हैं। ओके, सर्कल के बाद हम देखते हैं इलिप्स का। इलिप्स में थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए इसको ध्यान से देखना। देखो इलिप्स दो प्रकार के होंगे, ठीक है, आप हॉरिजॉन्टल इलिप्स बना सकते हो, वर्टिकल स्ट्रिप इलिप्स बना सकते हो। अब समझो आपको इस तरह की इक्वेशन दी होगी, x square divide by a square plus y square divide by b square equal one, इस तरह की आपको फॉर्म दी हुई इक्वेशन में। अब समझो आपको पहचानोगे कैसे कि हॉरिजॉन्टल एलिप्स है या वर्टिकल स्ट्रिप है। तो सबसे पहले देखो हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप है तो आपका जो ए होगा एक्स के नीचे जो होगा वो बी से ज़्यादा होगा। X square divide by a square plus y square divide by b square equal one में जो ए होगा वो ग्रेटर देन बी होगा। मैं आपको एक आपका एग्जाम्पल दिया हुआ है, इस तरह से देखो, x square divide by sixteen plus y square divide by nine equal one, ये ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर आपके बी स्क्वायर से बड़ा है, तो ये आपका किस तरह से बनेगा, ये हॉरिजॉन्टल इलिप्स बनेगा ए ग्रेटर देन बी में। अब समझो हॉरिजॉन्टल इलिप्स में ये तो होता है सेंटर जीरो कमा जीरो, राइट, ये जो होता है जीरो ए, ये क्या जीरो से लेके ए तक, ये जो लेंथ होती है वो ए होती है, ठीक है, और ये जो लेंथ होती है वो बी। जो वाई के नीचे होता है उसको वाई एक्सेस वाले में लिखेंगे, जो एक्स के नीचे होता है वो एक्स एक्सेस में लिखेंगे। अब समझो ये जीरो से ए है तो ये जीरो से माइनस ए होगा। ये पूरी क्या है, ये पूरी क्या है, देखो जीरो से माइनस ए में ये ए लेंथ हो गई और ये भी a length, a plus a क्या है टू ए, तो ये पूरी क्या है मेजर एक्सिस, बड़ी है ना तो मेजर एक्सिस, ये पूरी है मेजर एक्सिस। लेकिन अगर मैं जीरो से ए की बात करूँ तो ए आपकी क्या है सेमी मेजर एक्सिस, क्योंकि आधी हो जाएगी तो सेमी मेजर एक्सिस। और ये पूरी क्या है छोटी वाली है तो ये पूरी क्या है टू बी क्या हो जाएगी माइनर एक्सिस। लेकिन अगर मैं खाली बी की बात करूँ तो बी क्या हो जाएगी semi minor axis, semi minor axis. Okay, तो इस तरह से आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, x square upon a square plus y square equal upon b square equal one. अगर ए ग्रेटर देन बी है या फिर इस तरह से कह सकते हो a square greater than b square है, ये नीचे वाला टर्म एक्स के नीचे वाला टर्म वाई के नीचे वाले टर्म से अगर ज़्यादा हो तो आपका हॉरिजॉन्टल इलिप्स बन जाएगा, ठीक है। अब समझो इसमें आता है एक लेटस लेटस रेक्टम एक टर्म आता है, तो उसका फॉर्मूला होता है two b square upon a.
अब समझो जो वर्टिकल इलिप्स होते हैं उसमें दो चीज़ कंफ्यूजन होता है। अब समझो होता क्या है, अगर आपको यही लेटस रेक्टम अगर यही रखना है तो आप क्या करोगे, जो बड़े वाले उसको हमेशा यही मानोगे। अब देखो यहाँ पे बड़ा वाला क्या था, ए, तो यहाँ पे भी उसने बड़े वाले को क्या, देखो अभी हॉरिजॉन्टल सॉरी वर्टिकल अगर इलिप्स है तो उसमें वर्टिकल जो वर्टिकली जो लाइन होगी वो बड़ा वाला होगा, जो वर्टिकल जो क्या कहते हैं एक्सेस होगा वो बड़ा वाला होगा। तो उसने हमेशा देखो यहाँ पे तो हॉरिजॉन्टल में ए था, यहाँ पे वर्टिकल में ए हो गया, लेकिन उसका जो एनसीईआरटी क्या कहती है कि ये जो हमेशा जो बड़ा वाला है उसको ए ही मानो। तो यहाँ पे जो बड़ा वाला था, बड़ा वाला एक्सेस उसको ए माना और छोटा वाला होगा उसको बी माना। तो इसके हिसाब से ये फॉर्मूला बन जाएगा x square upon b square. देखो चेंज हो गया, एक्स के नीचे बी आ गया, राइट, और वाई के नीचे ए आ गया, और ए ग्रेटर देन बी है। देखो ए यहाँ पे भी ग्रेटर देन बी है, लेकिन अभी क्या होगा, ए वाई के नीचे आ गया, पहले क्या था, ए एक्स के नीचे था, ठीक है। तो वर्टिकल स्टेप अगर आप ये देखो ये चीज़ क्यों की है, ताकि इन दोनों का लेटस रेक्टम सेम हो, two b square upon a, otherwise इसका तो टू बी स्क्वायर अपॉन ए होगा लेकिन इसका चेंज हो जाएगा। तो एनसीईआरटी ने इन दोनों में ये जो चीज़ कॉमन है इसको सेम बनाने के लिए ये चीज़ की है। या फिर अगर आप इस तरह से भी लिख सकते हो इसको, अगर ये लेटस रेक्टम का टर्म आप इग्नोर एक बार करें तो ये लिख सकते हो x square upon a square plus y square upon b square equal one. लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे आपका बी बड़ा हो जाएगा क्योंकि वर्टिकल स्ट्रिप है तो वाई एक्सिस में ज़्यादा फैला होगा, भाई वाई एक्सिस में ज़्यादा फैला होगा तो यहाँ पे बी आपका ज़्यादा होगा। मैं एक एग्जाम्पल आपको बताता हूँ, ये देखो x square upon four plus y square upon nine. यहाँ पे देखो x square upon a square plus y square upon b square से कंपेयर करता हूँ तो आपका बी क्या क्या हो जाएगा, ए से ज़्यादा। तो अगर वाई के नीचे वाला अगर बड़ा है तो आपको समझना वर्टिकल स्ट्रिप, क्योंकि वाई में ज़्यादा फैला होगा। अगर वाई के नीचे वाला एक्स के नीचे वाला बड़ा है तो आपको एक्स एक्सिस में ज़्यादा बनाना है, ठीक है। तो इस तरह से हम इलिप्स को डील करेंगे। उसके बाद आता है हाइपरबोला, ये ज़्यादा यूज़ नहीं होता लेकिन समझ लीजिए। हाइपरबोला क्या होता है, इसकी इक्वेशन होती है x square upon a square minus y square upon b square equal one, ठीक है। एक्स के नीचे ए है तो ये किस में फैला होगा, एक्स एक्सिस में फैला होगा, ठीक है, एक्स एक्सिस में फैला होगा। ये लाइन होती है यहाँ से लेके यहाँ तक ए होती है, और ये जो होती है यहाँ तक ये होती है बी लेंथ, ठीक है। अगर मैं वर्टिकल हाइपरबोला बनाता हूँ और मैं ए और बी देखो बड़े वाले को हमेशा यही रखता हूँ, ये भी बड़ा वाला था और अभी ये बड़ा वाला हो गया, ये ए और बी, तो ये क्या हो जाएगा y square upon a square minus x square upon b square, यहाँ पे पोजीशन चेंज हो जाएगी, इक्वल वन हो जाएगा। तो ये ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, खैर आप इलेवेंथ क्लास में इसको अच्छे से पढ़ लिया होगा, ओके। अब एक एग्जाम्पल मैंने लिया, आप देख लीजिए, x square plus y square upon a square. तो आपको यहाँ से कंपेयर करके बता सकते हो कि एक्स माइनस एच का square plus y minus k square equal r square, ये इक्वेशन होती है। तो देखो यहाँ पे एच और के, यहाँ पे जीरो जीरो है, एच और के, एच और के है ही नहीं, तो जीरो जीरो है, इसका मतलब क्या है, आपका सेंटर कहाँ पे, ओरिजिन पे। और आपकी रेडियस, रेडियस को उसने क्या माना है, a, r square equal a square है, तो आपकी रेडियस are कितनी हो जाएगी, ए, ठीक है।
हम्म, अब समझो आपका स्ट्रिप दिया है। अब देखो ये क्या है, ये मैंने सर्कल बना दिया, ये सेंटर हो गया ओरिजिन। अब आप दो तरह से कर सकते हो, या तो हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप, देखो यहाँ पे वर्टिकल स्ट्रिप भी ले सकते हो, और लेने वाले क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप भी ले लेंगे, क्योंकि दोनों तरफ से इस, इस क्वेश्चन में दोनों तरफ से ले सकते हो। अगर ये वाली लोगे तो ये किस तरफ बढ़ रही है, वाई की तरफ बढ़ रही है, तो वाई की लिमिट आ जाएगी जीरो से लेके ए तक। अगर एक्स, एक्स की तरफ आप जा रहे हो तो एक्स की लिमिट ले लोगे, ठीक है। अब आप समझो ये सारा सिमेट्री है, देखो एक दो तीन चार, ये सारी सिमेट्री है। सिमेट्री मतलब सेम चीज़ है, ये जितना है उतना का उतना ये भी दिख रहा है, उतना का उतना ये भी दिख रहा है, उतना का उतना ये भी दिख रहा है। तो आप एक जगह ही स्ट्रिप ले सकते हो। अब आप क्या करोगे, इसको लोगे फिर इसको लोगे इसको लोगे, तो चार बार आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। उससे बेटर है आप एक को बना दो, एक का एरिया निकाल दो, उसके बाद चार से मल्टीप्लाई करो तो पूरा का एरिया आ जाएगा। आई बात समझ में? तो वही हम करने वाले हैं। एरिया ऑफ स्ट्रिप लूँगा मैं, यहाँ पे लेता हूँ वर्टिकल स्ट्रिप। मैंने वर्टिकल स्ट्रिप ली तो आपको पता है वर्टिकल में छोटा क्या होता है, ये देखो वर्टिकल है तो ये ज़्यादा किस तरफ फैली होती है, वाई में, तो y into d x, area rectangle area, length length into breadth, ठीक है, तो y इंटू डी एक्स हो गया। अब y की वैल्यू कहाँ से लाओगे, फंक्शन से। X square plus y square equal a square दिया है, तो यहाँ से वाई स्क्वायर हो जाएगा a square minus x square, तो यहाँ से y कितना आ जाएगा, under root a square minus x square. तो मैंने y की वैल्यू यहाँ पे रख दी, under root a square minus x square d x, और लिमिट किसकी लगेगी, डी एक्स की, x की लिमिट। और x में हम कहाँ तक फैल रहे हैं, जीरो से लेके ए तक, रेडियस है ना ये, जीरो से लेके ए तक फैल रहे हैं, तो मैंने जीरो से ए ले लिया, under root a square minus x square d x. अब इसको इंटीग्रेशन करने के लिए हमने फॉर्मूला पीछे देखा था, मैंने बताया था इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, हर जगह लगेगा, ठीक है। तो ये वाला पूरा फॉर्मूला होता है, तो मैंने यहाँ पे पूरा ये वाला फॉर्मूला कॉपी कर लिया। जब मुझे पता है एक बार फॉर्मूला लगा दिया मतलब इंटीग्रेशन हो गया, अब लिमिट लगाना बाकी है, तो ये जो आगे वाली लिमिट है वो पीछे शिफ्ट हो जाएगी, ये भी चीज़ बताई थी मैंने। फिर क्या करोगे, ऊपर वाली लिमिट रखोगे, फिर माइनस साइन लगाओगे, फिर नीचे वाली लिमिट रखोगे, ये एक्स की लिमिट है, ठीक है। तो मैंने जहाँ पे एक्स दिखता था पहले ए रख दिया, देखो ए रख दिया, यहाँ पे, यहाँ पे भी ए रख दिया, यहाँ पे भी ए रख दिया, माइनस यहाँ पे एक्स की जगह जीरो रख दिया सब जगह। तो देखो यहाँ पे जीरो की वजह से ये जीरो हो गया, और साइन इनवर्स जीरो जीरो इसकी वजह से ये भी जीरो हो गया, तो ये टर्म तो हट गया। अब देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे a square minus a square है, तो अंडर रूट में जीरो हो गया, तो ये भी जीरो हो गया पूरा, बचा क्या ये वाला टर्म। अब देखो मैंने फोर क्यों लिखा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे बाहर मैंने फोर क्यों लिखा, क्योंकि मेरे पास जो जीरो से ए वाई डी एक्स है वो इतना एरिया आया, लेकिन मेरे पास ऐसे कितने हैं, एक दो तीन चार, मैंने पूरे का निकालना है। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे पूरा का निकालने के लिए आप चार से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। तो मैंने अभी यहाँ पे क्या बना, फोर इंटू ये चीज़ कहाँ से आई, ये चीज़ यहाँ से आई। देखो ए स्क्वायर बाई टू तो था ही, ए स्क्वायर बाई टू था ही। अब sine inverse a by a, a से ए कट गया, साइन इनवर्स वन कितना होता है, साइन इनवर्स वन कितना होता है, पाई बाई टू।
ठीक है, क्योंकि साइन पाई बाई टू पे तो वन देता है नाइन्टी डिग्री पे, तो यहाँ पे मैंने पाई बाई टू लिख लिया और पाई बाई टू और ए स्क्वायर बाई टू का मल्टीप्लाई हो गया तो pi a square by four हो गया, फोर से फोर कट गया, आपका आंसर कितना आ गया पाई ए स्क्वायर। अब समझो ये क्या है, सर्कल, सर्कल का एरिया क्या होता है, डायरेक्ट आपको पता है पाई आर स्क्वायर, लेकिन यहाँ पे आर कितना है, ए है, तो पाई ए स्क्वायर। तो यहाँ से वेरीफाई भी हो गया कि हमने बिल्कुल सही किया है। अब आपका होमवर्क क्या है, do it yourself by taking horizontal strip. आप क्या करो, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप लो, इस तरह से आप हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप लो, उसके बाद y की लिमिट लो एक्स डी वाई जीरो से ए लगा के एक्स डी वाई में कंफर्म करो कि यही आंसर आ रहा है आपका कि नहीं आ रहा है। तो ओके, तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करिए। उसके बाद हम 8.1 का एक्सरसाइज शुरू करने वाले हैं। Thank you.